24 के लिए BJP की तयारी बड़ी है और तयारी क्या है ये भी आपको बताएंगे विस्तार से शाम पांच बजे योगी मंत्री मंदल का विस्तार होना है चार नए मंत्री आज शपत ले सकते हैं BJP से दो विधायक बन सकते हैं मंत्री SBSP RLD से एक-एक मंत्री बनाया जाना संभव है तो शाम पांच बजे तक का इंतिजार जिसके बाद मंत्री मंदल का विस्तार और असी में असी का जो ये टार्गेट है जो 400 प्लस का नारा है वो कैसे UP के जरिये साधा जाएगा वो इस फॉर्मुले से समझा जा सकता है दारा सिंग चाहान, BJP, OBC चेहरा है, सुनील शर्मा जो है वो यहाँ पर ब्राम्मन चेहरा है तो एक OBC, एक ब्राम्मन, ये दो चेहरे महत्वपून दूसरी तरफ OPC राजभर, SB, SP से OBC, चेहरा और अनिल कुमार, RLD से जो दलिक चेहरा है ये पूरा सूत्रो के हवाले से हमें जानकारी मिल रही है कि ये वो चेहरे हो सकते हैं, जुन्हें क्याबिनेट में शामिल किया जा सकता है अब इसके पीछे की खबर और क्या मिल रही है सीधा जल्दी से रोकर लेते हैं, हमारी सेयोगी संजेत रपाठी लखनों से हमारी साथ है संजे, 80 में 80 और जो 400 प्लस का आंकड़ा पार करने की बात कर रही है उसका रास्ता यूपी से ही होकर जाएगा और शायद इसलिए इस विस्तार को देखा जा रहे है केंद्र की सत्ता का रास्ता शीरीन हमेशा यूपी से ही होकर गुजा है आपने देखा है कि यूपी ने कई प्रदान मंत्री दिये है खुद देश के प्रदान मंत्री नरेन मोदी वारानसी से चुनाओं जीत कर गए है और इस वार फिर वारालसी से लोकसभा चुनाओं में मैदान पर है तो आप समझे पूरा जो गडित है पूरी जो तैयारी है वो कहीं न कहीं उत्तर प्रदेश की जो लोकसभा चुनाओं है उसमें जो असी का लक्ष है उसको पाने किये चार मंतरी बनाए जा रहे हैं दो की सपत दिलाई जाएगी तैयारियां पूरी हो चुकी है थोड़ी देर में राजुपाल आनंदी बेन पठेल पहुंचेंगी मैं अपने कैमरामें प्रेम सिंगों के तस्वीरें भी दिखाते रहे हैं राजबहन में आप देख सकते हैं इस वक्त पूरी सुरच्छा व्योस तैयारी है वो सीधा-सीधा जाती समय करन साधने को है इन चार मंत्रियों को बना करके उत्तर प्रदेश की अस्ती लोकसभा सीटों में एक बड़ा महत्पूर्ण संदेश देने की कोशिस की बेचारी है और इसलिए ये समय करन जो है वो बिठाया जा रहा है आप इस पर मुम्किन होगा दारा सिंग चोहान आखर क्यों जरूरी है दारा सिंग चोहान इस चहरे पर क्यों आखर मौर लगाना चाहती है पिछडे समाज में मजबूत पकड़ है 2022 में इस पी प्रत्याशी के तौर पर इन्होंने जीत हासिल की थी सितंबर 2023 में ये घोसी अच्छी खासी है जुलाई 2023 में बीजेपी में इनकी वापसी हुई तो दारा सिंग चोहान ये उनका पूरा अपने राजनीतिक जो सफर रहा वो समझ लिया और ये क्यों उत्तर प्रदेश में जरूरी हो जाते हैं आप देखिए आप दूसरी बात क्या हो जाती है 24 की डग है क्योंकि 2022 में इनोंने 2.14 लाख वोट के अंतर से जीत हासल की थी यूपी में ब्रामन 10 से 12 फिसदी का ये आंकड़ा है जिसे किसी भी तरीके से छोड़ना नहीं है लोग सभा में असर क्या होगा 10 प्लस सीटो पर इसका सीधा सीधा असर होगा इसलिए ये चेहरा सुनील शर्मा जरूरी हो जाता है आप नीरज का रूख करते हैं नीरज ये जो पूरा गणित है जिसका जिक्र यहां संजेबी कर रहे थे क्या लग रहा है आपको कि यही समीकरण साधने के लिए आज इस विस्तार को देखा जाए काबिनिट का ये विस्तार बिल्कुल लोगसभा चुनाओ है उत्तर प्रदेश अस्ती लोगसभा सीटो वाला राज्य है और इसमें जातिकत समीकरण साधना भारतियंता पार्टिकले सबसे इंपॉर्टेंट और भाजपा हमेशा से करती रहे सोसल इंजिनिरिंट में बाजपा का कोई सानी नही है लेकिन लोगसभा चुनाओं में बहुत महत्पूर्ण भूमी का अदा करती है यानि कि जिस दीट पर आप 10 जार 20 या 50 जार से हर जीत का अंतर रहा हो वहां 50 जार उट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं आपको जिताने में बहुत मददगार होते हैं तो इसलिए दारा दोपहर ढाई पर आए बपीता जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहु पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गौन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पर आउन इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरिट शो अपने एबी पी डियूज आपको रखे आगे